वेल्कम आपका स्वागत है आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ अल्कोहल शराब के विड्रॉल के समय में क्या लक्षन होते है और जब वो शराब लेना एकदम बंद कर दे रहा है तो क्या होता है उसके बारे में और मैं आपको पेशिन बताऊंगा उसके जुबाने आप सुनेंगे कि उसको क्या हुआ था और वो कैसा रिकवर हुआ तो आई यह स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक करेकर में मनोविकार सेख्ष्रोग संभूवन तथा वेसम की तग्यों महाराष्ट में अकोला नाकूर मुंबई उने यहां हमारे होस् करते रहते हैं तो अल्कोल में होता गया है कि एकडम मतलब शराब लेने माला वेक्ती एकडम एक शराब बंद कर देता है तो उसको नीन नहीं आती उसको हाथ थ्रथराना पसीना आना बेचेइन होना ऐसे लक्षन घबराहाट ऐसे लक्षन आते हैं और उसके साथ-साथ वो पुरा डिसॉरियंटेड हो जाता है मतलब कुछ लोग में दिखा जाता है ऐसा जी सभी लोगों में डिसॉरियंटेड मतलब उसको मालूम नहीं रहाता कि अपन कहा है कौन सी सभी देगका सुष नथा कि आपन घर पर या खेट पर या अफिसमें या मंदिर में है वो लोगों गोंग असा बुला या बैठो बैठो अंश को विज्र है डिखते हैं मतलब जो खंड करे दो सकता है कि तो इसको निसे क्यों कोता है नहीं कि मुलेता है और भागता है एदर-невहर नुदर कोई को contributed जब भागेंगा, या किसका गलादो आगेस को भी कर सकता है तो शाधा है गराहा है क्या बोलता है नियुकर पैशन कि ऐसा है तो मुझे उसकम भी है कोई तेल बुला रहा है कोई इधर उलर आप अगे भी बुला रहा है मेरा बड़ा बड़ा पकल पकल के लिखे हाथ तोह एक Looks मेरा सुनियाल में आरा था। मेरे में एंडी जब माँ उठा तो उसके बाद मैं उप्ता अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा अभी आज कैसा लग रहा है अज मैं इंदर अध्वी तर्ष कहिं लाँ हूँ कुछ बुम रहूँ इदर उदर जारा हूँ सबसे बाते कर रहा हूँ को इसको अधल लग रहा भी नहीं कि मॉ तो कम से कम दस मईने तो शरब का भी ने लगा उसके बाद में फंक्शन में गाया था दोस लोग साथ में बएठा वहाँ गलती से पी लिया उसके बाद में पीना चालो हो गया पीना चालो गया फिर एक्सिडन हो गया फिर मेरा ट्रीटमेंट के लिए आये नहीं उसके बाद म पहिल में घख टाए क्याया दाने का वाट बी फिर से जाकी दिया हुआ हो है जाए पिर से वर हमदे फिर फिर से नेका बाद में फिर से मेरा फिर से चलो गया फिर वी उसके बाद में तीन चाहिए दिन यह इनि लगातार 5 दिन पॉठ्टे बराबर शरफकीता था इन में शु आप तो आपने सुना कि उसको क्या हुआ और अभी वो कॉंपलिटली औलर्ट हो गया कि नोगों को हम एडमिट करते हैं इसे,डमिट करने के बाद में उनको नीन की दावा देते है। खाना पुर्म पिर उनको ठीक नहीं रहा तो उनको सलाइन लगा थैं आई वींड फिड्स वो देते है फिर विटामिन के की इंजेक्शनें के इंजेक्शन इंजेख्शन देते हैं अच्छी नेन के लिए आच्छी भूग के लिए द्वाईया और उसको तो समझो fit वगर आती है क्योंकि शराब छुड़ने से खाड़ी वार fit आ जाती है तो fit के लिए उसको दवा देते हैं यहारी होंगी तो या उसकी हिस्टी होंगी तो खाना पर ठीक ना तो काफी आई वी फ्रीड देना पड़ता है 72 अवर्स तक हम बोल नहीं सकते कि यह डेलेरियम जो है उसको अलकोहल विड्रॉल में डेलेरियम आया हुआ है तो डेलेरियम में क्या होंगा पता नहीं वो जानलेवा भी हो सकता है बातर गंटे तक वो ऐसा थी पर फिर हम उसको ऐसी दवा देते की फिर उसको एक प्रिवेंट्यव शराब के लिए डाइसल फिर आम नाम की दवा कि जो गोली वो सवेरेशाम लेता है और गोली लेता है तो उसको धौस रहती है कि नहीं यह गोली के ओपर में शराब लूँगा तो उसको रियक्शन क्योंकि गोली के वर जब शराब लेता है तो उसको काफी जबर्दस रियाक्शन आ सकती है तो इसलिए फिर वो जो लोग एड़स पर दो मॉमेंट मतलब एका एक शराब लेना मतलब लेने के लिए जाते है उनके लिए अच्छा हो कि सुबह तो उनका पकार है ता एक शराब लेने का ने मर शाम को जैसा टाइम आगया फटाक से जाते और शराब लेते तो ऐसे लोग उनको सब्हरे शाम गोली दिया तो उनको मालूम है कि अपनो भी गोली खा रहे इसके उपर शराब लिया तो तकलिफ हो जाएगी रियाक्शन आ जाएगी इसलिए फिर वो एकदम सेल्फ इपनासी सिखाते हैं ताकि वो रिलाक्स होए मेडिटेशन सिखाते हैं उनको ग्रूप थेरेपी में उनको भेजते हैं उनको ग्रूप थेरेपी होती है फैमिली के साथ में समवाद होते रहता है फैमिली थेरेपी होती है और उसमें उनका इलाज हो जाता है तो यह जरूर शेर करो ताकि उनको पता जलेंगा कि शराब बंद करने के बाद में जो भी तीन-चार दिन उसको तकलिफ होती है वो ट्रीटे भल है और वो एक बार तीन-चार दिन निकल गए कि उसकी शराब चुट जाएगा तो जरूर वीडियो आपके ग्रूप में शेर करो आपक पर इसके इसमें आपके कॉमेंट्स दालते जाओ ताकि हम अगला भी वीडियो जैसा आप बुलेंगे वह साथ हम तैयार कर लेंगे तो थैंक यू वेरी मच फॉर वाचिंग तुरूरूरूरूरूरूरूरूरू पर खर ताकि भी ईचसर आपके दूरूरूरूरूरूरूरूरूरूर्​